आज कांग्रेस ने यहाँ पे भारत को एस फोर हंड्रेड लेने पे एग्जेम्पशन अप्रूव कर दी, सेनेट से भी अप्रूव होने वाली। एक दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि रशिया और भारत एक दूसरे के साथ रुपीस में डील करने का प्रोग्राम जो बना रहे हैं।
ये अमेरिका ने कहा है क्योंकि वहां पर वो कास्ता के हवाले से भी एक जो वेवर्स देने की बात चल रही है वो भी एक कानून साजी हुई है वहां पर अमेरिका में। वो।
वो कानूनी तरमीम जो कि अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान the house of representatives में रोहित खन्ना नामी भारतीय नज़ाद अमरीकी पॉलिटिशियन कांग्रेसमैन की जानिब से पेश की गई, ये पास कर ली गई और एक तरीके से इस अमेंडमेंट के ज़रिए Amrika ने भारत के सामने घुटने टेक दिए हैं।
खासकर भारत की फॉरेन पॉलिसी को देखने से पहले आपको डॉक्टर जयशंकर का पोर्टफोलियो पढ़ना, उनका रेज्यूमे पढ़ना, उनका ये देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं समझता हूं हेनरी किसिंजर के बाद दूसरे फॉरेन मिनिस्टर होंगे दुनिया के जिनके बारे में लोग किताबें लिखेंगे। जरा गौर से आप देखें।
अमेरिकन ये समझते हैं कि अगर हमें इंडिया को इंसेंटिव्स देने हैं तो फिर उनकी फाइनेंशियल जो है वो हमारी तरह नहीं है पाकिस्तान, कि हमारे और अमेरिका के ताल्लुकात तो ट्रांजैक्शनल रहे हैं, उनके तो ट्रांजैक्शनल ताल्लुकात नहीं है, वो तो इक्वल इक्वालिटी के बेस पे काम कर रहे हैं।
ये जो कानूनी तरमीम Amrika के जो national defence authorisation act है उसमें पास की गई है, इसको बहुत आ, एक तारीख़ी अमेंडमेंट इंडियंस करार दे रहे हैं।
मुझे दुख होता है, अफसोस होता
जय हिंद दोस्तों, very warm welcome to Hindustan special channel. बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि रूस के साथ हथियार खरीदने पर अमेरिका ने भारत के लिए अपने कानूनों में ही बदलाव कर दिया है। अमेरिका की तरफ से भारत को बड़ी राहत मिली है। अमेरिका की प्रतिनिधि सभा ने भारत को रूस से एस फोर हंड्रेड मिसाइल रक्षा प्रणाली खरीदने के लिए काटसा प्रतिबंधों से खास छूट दिलाने वाले एक संशोधित विधेयक को पारित कर दिया है। भारतीय अमेरिकी सांसद रो खन्ना की ओर से पेश किए गए इस संशोधित विधेयक में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के प्रशासन से भारत को चीन जैसे आक्रामक रुख रखने वाले देश को रोकने में मदद करने के लिए काटसा से छूट दिलाने के लिए अपने अधिकार का इस्तेमाल करने का अनुरोध किया गया है। राष्ट्रीय रक्षा प्राधिकरण कानून पर सदन में चर्चा के दौरान ध्वनि मत से यह संशोधित विधेयक पारित कर दिया गया। अब अमेरिका द्वारा सिर्फ भारत को मिली इस खास छूट से पाकिस्तान हैरान परेशान है।
है। मैं यहाँ पे एक और चीज मेंशन करूंगा, आप जरा देखें जो कि इनके सामने आंखों से गुजर रही है। आज के आज आ, आज कांग्रेस, कांग्रेस ने यहाँ पे भारत को एस फोर हंड्रेड लेने पे एग्जेम्पशन अप्रूव कर दी, सेनेट से भी अप्रूव होने वाली। एक दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि रशिया और भारत एक दूसरे के साथ रुपीस में डील करने का प्रोग्राम जो बना रहे हैं। खासकर भारत की फॉरेन पॉलिसी को देखने से पहले आपको डॉक्टर जयशंकर का पोर्टफोलियो पढ़ना, उनका रेज्यूमे पढ़ना, उनका ये देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है।
मैं समझता हूँ हेनरी किसिंजर के बाद दूसरे फॉरेन मिनिस्टर होंगे दुनिया के जिनके बारे में लोग किताबें लिखेंगे। जरा गौर से आप देखें कि वो उनकी, मैंने पहले भी शायद आप बताया था कि वो जब ट्रैवल करते हैं सोने के लिए सिर्फ जहाज में जाते हैं, वरना वो नीचे उतरते तो मीटिंग्स करते हैं। और जिस तरीके से आई टू यू उन्होंने इसराइल में जाके मीटिंग्स की हैं, और अब जिस तरह जी ट्वेंटी में जा रहे हैं, ब्रिक्स का कर रहे हैं, लद्दाख में जो कुछ कर रहे हैं, वर्सेस आप पाकिस्तान की बात करते हैं। आप तैयबा गुल से और फर्क गोगी से फारग होंगे तो आप कहीं जाएंगे। आप वहां खड़े हैं, तैयबा गुल जो है उसको प्राइम मिनिस्टर हाउस में चालीस दिन रख के आप उस पर रिसर्च करते रहे, आपको क्या पता आई टू you to क्या चीज होती। आप तो ब्लैकमेल करते रहे हैं और उसको जस्टिस को आप उससे ज्यादा ग्रो नहीं कर सकते। मुझे दुख होता है, अफसोस होता है। एक वाहिद मुल्क मैं समझता हूँ पाकिस्तान है जिसका पांच साल फॉरेन मिनिस्टर ही नहीं रहा। एक वाहिद पाकिस्तान है जिसका फॉरेन मिनिस्टर मुल्तान से आगे ग्रो ही नहीं कर सका, उसकी सियासत ही मुल्तान तक थी। उसको मैं डॉक्टर जयशंकर से किस तरह उसका कंपैरिजन करूं, मैं किस तरीके से बात करूं कि आपने 26 करोड़ आपने चाइना का अपनी करप्शन के आप खा गए हैं, वो नाराज बैठे हैं आपसे।
ये जो कानूनी तरमीम Amrika के जो national defence authorisation act है उसमें पास की गई है, इसको बहुत एक तारीख़ी अमेंडमेंट इंडियंस करार दे रहे हैं। ये अमेंडमेंट है क्या? 2017 में Amrika ने Qanoon बनाया countering American adversaries through sanctions act, CAATSA का ये Qanoon है और इस Qanoon के तहत Amrika हर उस मुल्क पर पाबंदियां लगाता है, लगा सकता है जो कि रूस के साथ बड़े पैमाने पर दिफाई साज़ो सामान की तजारत करेगा। दीगर चंद मामलात पर भी इसका इतलाक़ होता है, लेकिन मेन पर्पज़ है कि अगर कोई भी मुल्क रूस के साथ किसी दिफाई मुआहदे में जाता है, उससे डिफेंस इक्विपमेंट ख़रीदता है, तो फिर उस पर पाबंदियां लगा दी जाएं। वो फिर पाबंदियां मुख्तलिफ़ उसकी अकसाम है, बारह से तेरह सेट है सैंक्शंस का जो कि लगा सकता है Amrika. और इसकी जो मिसाल हमारे सामने मौजूद है, चीन के ऊपर लगाई गई हैं ये पाबंदियाँ। तुर्की ने जिस वक्त रूस से जो missile defence system S four hundred है वो ख़रीदने का फ़ैसला किया, वो ख़रीदा, तो उसके बाद Amrika ने ना सिर्फ तुर्की को अपने एफ़ थर्टी फाइव तैयारों के प्रोग्राम से बाहर निकाल दिया, बल्कि नेटो जो है उसने बड़ी रिजेंटमेंट शो की और Amrika ने यह कहा कि हम जो है इनके ऊपर काटसा की सैंक्शंस लगाएंगे। फिर सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस डोनाल्ड ट्रंप के दौर का बिल्कुल आखिर था और बाइडन आने वाले थे सदर के तौर पर, तो जाते जाते अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उन पर सैंक्शंस लगा दी। आपको याद होगा कि पाकिस्तान तुर्की से आ, कुछ दिफाई साजो सामान के सिलसिले में हेलीकॉप्टर्स ख़रीद रहा था। उस हेलीकॉप्टर्स के इंजन्स की जो सर्टिफिकेशन है वो Amrika नहीं कर रहा था, लिहाजा पाकिस्तान वो डिफेंस इक्विपमेंट जो है वो तुर्की से नहीं ख़रीद सका क्योंकि काटसा की सैंक्शंस जो हैं, पाबंदियाँ लगी हुई थी तुर्की पर। इसी तरीके से चीन के ऊपर पाबंदियाँ लगाई गई। लेकिन फिर हमारे सामने एक एग्जाम्पल आती है इंडिया की। साथ में इंडिया ने अपनी पॉलिसी ये रखी कि वो Amrika से भी फ़ायदे उठाएगा और रूस से भी फ़ायदे उठाएगा। चीन के साथ क्योंकि उसके हालात आपको मालूम है कि क्योंकि चीन के ख़िलाफ़ ही उसका सारा इस वक्त डिफेंस बिल्डअप का फोकस नज़र आता है। बहरहाल इंडिया ने फ़ैसला किया कि वो भी S four hundred missile defence system ख़रीदेंगे। उसके ख़रीदने का मुआहिदा तय पा गया, पेमेंट्स हो गई, थोड़ा सा डिले हुआ, लेकिन S four hundred missile defence system India को भेज दिया जाता है और इंडिया उसको इंस्टॉल करता है पंजाब के एक ऐसे मकाम पर जहां से वो बयक वक्त चीन और पाकिस्तान का मुकाबला कर सके, उनके ख़िलाफ़ इस ख़तरनाक तरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम को इस्तेमाल कर सके। ये है इंडिया की कहानी। लेकिन फिर मामला आता है कि क्या इंडिया के ऊपर पाबंदियां लगाई जाएंगी। ये वो टेस्ट था Amrika के सदर जो बाइडन का कि क्या वो अपने करीबी एलाए को, एक ऐसे मुल्क को जो कि बहुत सिग्निफिकेंट मुल्क है इस ख़ित्ते में, इस रीजन में और दुनिया की पॉलिटिक्स में, उस पर पाबंदियां लगाएगा या नहीं। और Amrika के तमाम तर दबाव के बावजूद, जिसके हवाले से बाइडन ने ख़ुद एतराफ़ किया कि हाँ, हम भारत से ये तवक्को कर रहे हैं, उनके साथ नेगोशिएट कर रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि हमारी बात माने, लेकिन इंडिया ने अपनी ना सिर्फ ये कि बात नहीं मानी बल्कि अपने मुल्की मफाद में खड़ा हुआ। और खड़ा होने का नतीजा यह है कि गुज़श्ता रोज़ अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में रोहित खन्ना की तरफ से ये अमेंडमेंट, तारीख़ी अमेंडमेंट पेश की गई और इस अमेंडमेंट में ये कहा गया कि चाहे दुनिया भर में जो कुछ किया जाए, लेकिन जो नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट है उसमें ये सिफारिश बाकायदा इन राइटिंग कर दी गई कि पाबंदियां काटसा के तहत इंडिया के ऊपर वेव ऑफ कर दी जाएं। उनके लिए एक वेवर क्या सजेशन दे दी गई कि इंडिया के ऊपर इस किस्म की कोई पाबंदी ना लगाई जाए। इसको आ, पास भी कर लिया गया है, ये बाइंडिंग नहीं है। हतमी फ़ैसला, आखिरी फ़ैसला बाइडन इंतज़ामिया ने करना है, लेकिन उनको जो एक जवाज़ फ़राहम किया जाना था वो आ, इस करारदाद के ज़रिए, इस तरमीम के ज़रिए जो है वो पेश कर दिया गया।